खबर है ग्वालियर से। ग्वालियर की जीवाजी यूनिवर्सिटी में बीएड के एग्जाम में नकल का एक बड़ा ही अजीबोगरीब मामला सामने आया है। यहाँ बीएड सेकंड सेमेस्टर की एक छात्रा हथेली पर 15 प्रश्नों के उत्तर लिखकर परीक्षा देने आई थी। एग्जामिनर ने उसे नकल करते पकड़ लिया। समस्या तब हो गई जब नकल का केस बनाते समय सामग्री जब्त करने की बात आई। आखिरकार हथेली को जेरोक्स मशीन पर रखकर उसकी कॉपी इमेज जब्त की गई। घटना बुधवार शाम की है। अब कॉलेज की समिति के सामने केस को रखा जाएगा। जीवाजी यूनिवर्सिटी में बुधवार को बीएड के सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा चल रही थी। परीक्षा भवन में दोपहर दो बजे से पाँच बजे तक की पाली में हिंदी का पेपर चल रहा था। यहाँ 1200 परीक्षार्थी एग्जाम दे रहे थे। यहाँ रूम नंबर आठ में तैनात महिला पर्यवेक्षक को छात्रा स्मृति कुमारी पर बार बार हथेली देखने से शक हुआ। महिला पर्यवेक्षक छात्रा के पास पहुंची तो उसके बाएं हाथ की हथेली में प्रश्नों के उत्तर लिखे मिले। छात्रा ने सलीके से हथेली से उंगलियों तक लिख रखा था। महिला पर्यवेक्षक ने स्मृति कुमारी के खिलाफ नकल केस दर्ज कराया। नियम के मुताबिक नकल किस माध्यम से की गई है वह सामग्री जब्त की जाती है। इस केस में नकल की सामग्री हथेली थी जिसे जब्त करना था। समस्या थी कि हथेली को कैसे जब्त कर सकते थे। समाधान के रूप में हथेली की फोटोकॉपी कराई गई। अब हाथ की फोटोकॉपी करके मूल कॉपी से उसे लगाया गया है। केस बनाने के बाद छात्रा को दूसरी कॉपी दे दी गई। जब पर्यवेक्षक ने चेक किया तो हथेली से लेकर उंगली तक करीब पंद्रह से ज्यादा प्रश्नों के उत्तर लिखे थे। एक एक उंगली पर तीन तीन उत्तर लिखे थे। शब्द बेहद छोटे थे लेकिन इतने स्पष्ट थे कि साफ समझ में आ रहे थे। हैरत की बात यही है कि परीक्षा में उसमें से कई प्रश्न पूछे भी गए थे। संभवतः इस तरह की नकल का यह पहला प्रकरण बताया जा रहा है। यूनिवर्सिटी के परीक्षा केंद्र प्रभारी नवनीत गरुण ने बताया कि केस बनाकर हथेली की फोटोकॉपी मूल प्रकरण केस में लगाई गई है। मामले में गठित अनुचित साधन के प्रयोग वाली कमेटी जल्द ही सबूतों के आधार पर फैसला सुना देगी।
देख कर लिख रही थी तो उसके उसके ऊपर संदेह हुआ महिला इन्विजिलेटर को। तो जब संदेह हुआ तो उसको चेक किया गया तो उसके हथेली के ऊपर पूरा जो मैटर है वो लिखा गया।